अगर आप उर्दू साहित्ते के स्टूडेंट्स हो तो इस वीडियो को लास तक जरूर देखेगा डियर स्टूडेंट्स आपका उर्दू का पेपर दस तारीकों होने वाला है उमीद है आपकी उर्दू से बहुत अच्छी त्यारी होगी और उसी त्यारी को और चार चांद लगाने के लिए ये आज मैं आपके सामने एक महतोपून वीडियो पेश कर रहा हूं उमीद है ये वीडियो आपके एक्जाम में काफी मदद करेगी तो ये जो वीडियो है ये महतोपून मोडल पेपर के रूप में है इंपोर्टेंट पर्सन है और साथ ही मैं आपको बताना चाहूंगा कि आपकी उर्दू की जो वार्षी परिक्षा होने वाली है वो इसी पेटर्न पर हो जारी रखे उमीद है आपने अच्छे से त्यारी कर ली होगी लेकिन फिर भी आप लास्ट टाइम देख लीजिएगा इसमें जो पर्सन पूछे गए हैं सेम उसी तरह के पर्सन वार्षी परिक्षा में देखने को मिलेगा वीडियो को पूरा देखने से पहले वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा तो देखिए बढ़ते हैं सबसे पहले देखिए आपका उर्दू का जो पेपर है वो सवा तीन घंटे का होगा अन्य पेपर की तरह ही और मेक्जिमम मार्क्स जो होंगे आपको मिलने वाले हैं वो 80 नमर म मिलने वाले हैं 80 नमर का पेपर होगा और 20 नमर आपके स्कूल से स्त्रांक है वो बेज बेजे गए हैं तो सबसे पहले देखिए अन्य पेपर की तरह सबसे उपरी उपर आपको इन 6 पॉइंट्स में कुछ जनरल इंस्ट्रक्शन्स होगी इन जनरल इंस्ट्रक्शन्स को आ बैब का फिर्पर होगा वो अलग-अलग सेक्शन में बंटा हुआ होगा सेक्शन एक जो कि उसमें जो परसंन पूछे जाएंगे वह पूचे जाएंगे ओजेक्टिव टाइप परसं बारे ओजेक्टिव टाइप परसंन होगे आप देख सकते हो इनकी पीडियव चाहिए तो मेरा टेलिग्राम चेनल जिसका नाम है साजिद सरबाड़ेट जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बोक्स में डाल रहा हूँ वहां से आप क्या कर सकते हो इसकी पीडियव प्राप्त कर सकते हो देखें ये 12 पर्षन है, objective टाइप पर्षन है, महतोपून है आप देख सकते हो इन 12 पर्षनों के बाद आप देखोगे जो दूसरा पर्षन होगा वो क्या होगा रिक्त स्थान की पूर्ती करने वाला मतलब खाली स्थान को आपको भढ़ना होगा, ये खाली स्थान आपको दिये गए हैं, 6 खाली स्थान है, इन 6 खाली स्थान को आपको भढ़ना होगा परतेक सही जवाब पर आपको एक नमबर मिलेगा उसके बाद एक परसन संक्या 3 यह अती लगुत्रात्मक परसन है परतेक सही जवाब पर आपको एक परसन एक अंक मिलेगा और यह टोटल 12 परसन है आप देख सकते हो उसके बाद देखे section B जिसमें लगुतरात्मक person होंगे 50 words में आपको जवाब देने होंगे देख सकते हो person संक्या यानि के 4 से लेकर के ये 2-2 नम्मर के यानि की person है 16 तक उसके बाद देखे section C जो gym section है उनमें 120 words के अंदर आपको लिखना होगा person संक्या 17 जिसमें क्या दे रखा है एक पैसेज दे रखा है इनकी क्या करना है आपको पैसेज को पढ़ना है और जो पूछा गया है उनका जवाब आपको देना है उसके बाद देखे 18 person option में person है देखे 19 वाँ भी option में है आप देख सकते हो 20 वा person 20 सेक्षन तक यानि ये तीन तीन नमर की है section D देखिए जो दाल सेक्षन है वो देखे person संक्या 21, 22 ये 22 तक person है और option में इनके यानि की person दिये गए है तो इस तरह का आपका paper रहने वाला है तो उमीद है ये paper आपकी वारसी परिक्चा में बहुत काम आएगा तो वीडियो को like channel को subscribe करना नहीं भूलिएगा सुकरिया